हाई पच्चा लोगों कैसे हैं आप और आप देखना सुरू कर चुके हैं आपका अपना फेवरेट चैनल के जबी साइंस इजी लर्निंग जिसमें कि आप अपनी एजुकेशन इस्टडी को बहुत अच्छा कर पा रहे हैं बच्चों पक्का ना तो बच्चों आप सभी को आप से पहले दीपावली की हार देख सोब कामना है और आप लाइफ में इतने अच्छी पोजीशन पर हों कि काफी सारे लोग आपकी बज़े से दीपावली की खुशियों को सेलिबरेट कर रहे हों मैं पक्का बाबामा से प्रेयर करूंगा कि आपकी सारी विस्स पूरी हो हैपी दीपावली टू आल माई डियर बच्चो तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन हम केमिस्टी के फुल स्लेवस के एमसे की उज़ कर रहे हैं और आज है पार्ट टू बहुत इंपोटेंट क्वेस्टन से आज के दिन के बच्चो तो चलिए पैसे टाइप बच्चो नमबर 125 आपकी स्क्रीन पर बच्चो क्या कह रहा है देखिए तो बच्चो रीट दा फॉलोइंग और आंसर एनी फॉर क्वेस्टन आपको फोर हमें फाइप करने हैं तो मार्वल पॉपुलर्डी बेगिन एंसेंट रोम एंड ग्रीस अपने नाम सुना वह रहा इस पूरे को सेंटेंस को पूरा आपने सुनाए कभी कि रोम जल रहा था कब जल रहा था रोम अपने सोचल स्टेडी पढ़ा होगा तो पता होगा वेर वाइट एंड ऑफ वाइट मार्वल वर यूज तू कंस्ट्रक्ट वराइटी ऑफ इस्ट्रचर आपके गढ़ों में म के लिए आम मैंसे कोई चाहता है कि अपने किसी फेवरेट वन के लिए ऐसी कोई बेडिलिंग मनाए कोई है सबच्चा कि सर मैं पक्का एक ऐसी मेमोरेबल बेडिलिंग मनाना चाहता हूं जिसे लोग लाखों सालों तर याद रखें में गॉड ब्लैस यू बच्चो तो चल में होता है यह इनमें भी होता है जिपसम में नहीं होता है बच्चो तो क्या इसमें आपको कलसीयम कार्म नहीं देखा नहीं देखा पक्का दा प्रेक्ट चोईसे सी किस किस का एक चलिया तो क्वेस्टियू नम्मर टू क्वेस्टियू नम्मर टू अश्टूडेंट एड़ टेंग ग्राम ऑप केल्सियू कार्मोनेट इन रिजट कंटेनर के लिए सिकुर्ड टाइटली अन इस्टार्टे टू हीट इट आप् जब केल्सियू कार्मोनेट को एक कंटेनर में हीट करना था तो प्रेशर बढ़ने लगा और यह नोटे एंट इंटरवल प्रेशर को मेजर किया अधि अगेंस्ट टाइम और टाइम के साथ उसने ड्रॉ किया ग्राफ अब यह ग्राफ आपको देख रहा है तो यह बत हो रहा है बच्चो तो प्रैसर भढ़ रहा है कि लिए प्रैसर इंक्रीज हो रहा है अब देखें किस डियूरेशन में प्रैसर सबसे ज्यादा इंक्रीज हुआ है जीरो से 5 यहां से लेकर यहां तक आ गया मतलब 0.25 से 0.75 हो गया मतलब कितना बढ़ गया बढ़ गया अब आप देखें 5 to 10 5 to 10 में आपका 0.75 से हुआ तो 0.25 बढ़ा और 10 to 25 में 1 से कितना ज्यादा चेंज नहीं हो रहा तो almost same है, तो सबसे ज़्यादा increase कहां पर हुआ है बच्चो देजमन clear, तो 0 to 5 minute के बीच में सबसे ज़्यादा decomposition हुआ होगा, तभी आपका बच्चो pressure सबसे ज़्यादा बड़ा, तो the correct answer is D, बहुत tough और important question सबको समझ में आगे है कि ने, आगे पहले तो उता ही है, अच्छा graph इस question था, बहुत tough चले, question number third, gas a, obtained above is a reactant for a very important biochemical process, आप सबी को पता है, carbonate को जब heat करते है calcium carbonate heat करेंगे, बच्चों क्या बनेगा, cao और co2, कौनसी gas निकलती है co2, तो ये gas हो गई अब एक gas कौनसी process में काम आती है, respiration में काम आती है no, किस में काम आती है, बच्चो photosynthesis, the correct choice is photosynthesis दीवाली हैं, दीवाली के आप बहुत सारी preparation कर रहे होगे एक competition दीवाली का आज हम रख रहे हैं और क्या है, उसका wait करिए और सब लोग participate करें, और जो winner होगा उसके लिए अच्छे से गिप्स होँगे, दीवाली हैंपर होगा पक का जब आप आएंगे तब आपको मिलेगा, चले question number fourth marvel statues are corridor or stand when they repeatedly come into contact with polluted rainwater polluted rainwater बोल दीजे आप बोल दीजे, acid rain आपको बता है, acid rain marvel को भी degrade कर देती है के लिए सबको आ रहा है, तो बच्चों बताना है क्यों ऐसा हुआ जे marvel की statue देखी, 98 में यह देख रही है, है ना 98 में और 1969 मों उसकी सकल ही नहीं देख रही है कई देख रहा है फेस, नहीं देख रहा ना live हो गया statue बिलको degrade हो गया, क्यों तो decomposition of calcium carbonate to calcium oxide, no polluted water is basic, no polluted water is acidic in nature hence, it react with calcium carbonate, और calcium carbonate से react कर लेगा, the correct choice is C, सबको आ रहे पक्का आ रहा है बच्चों के लिए डंग से पढ़िये, खूब सारा पढ़िये चले, next question number 5, calcium oxide can be reduced to calcium, अब इस question को डंग से देखना, by heating with sodium metal, आईए मैं रेक्शन करके देखाता हूँ, calcium oxide और plus sodium अब किस में convert हो गया, calcium and sodium oxide, na2 सबको आ गया बच्चों 2 2 2, और 2, अब आईए, अब हमसे कह रहा है, which compound would act as an oxidizing agent in our process, इस process तो देखे, CAO से बन गया है CA, CA मतलब removal of oxygen, हर concept को सीखिए, removal of oxygen और removal of oxygen क्या होता है, reduction और reduction जिसका होता है that is called oxidizing agent clear, समझ में आए बच्चों, oxygen का अड़ना, reduction na से क्या बनना है बच्चो, na2o, na से na2o बनना है addition of oxygen, मतलब na का क्या हुआ बच्चो, आपको पता है na का हुआ, oxidation, मतलब na होगया, reducing agent अब क्या कह रहा है, oxidizing agent बताना है, कौन है, तो आपका this is calcium oxide is the answer किस किसने मुझसे पहले सही किया, जल्दी बता दीजिए, बहुत अच्छा question है, एक question जरूर आ रहा है, important question, very important, आपके IQ को भी check करेगा, important question है, सबको आ गया, चले, question number, passage type, question, question six to ten, कितने अच्छे questions हैं, और इतने सारे हैं, different, different chapter में से, बच्चो दा reaction between MNO2 and SEL, ए, paper में hundred percent आएगा, मैं पक्का कह रहा हूं, जरूर नहीं पैसेश की format, किसी भी तरीके आ सकता है, यह जरूर आएगा, MNO2 और SEL, जब react करते हैं, है न, तो बच्चो क्या बन जाता है, MNCL2, CL2 और H2O, clear, तो अब हमें बताना है, MNO2, SEL, it was observed that a gas with bleaching ability was released, आपको पता है, किलोरीन है, उसमें भी bleaching properties होती है, बिलीच जानते होंगे आप, बिलीच मतलब जो की colored matter को कैसा कर देता है, colorless, जैसे आपने sheep से wool ली, और वो बूल गंदी होती है, तो उसे पहले बिल्कुर decalize किया जाता है, जैसे आपने हाथी के दानत ले जाता है, जब कोई मुझे जाते हैं, हाथी के दानत को English में क्या कहते हैं, चलिए, देखते हैं, जल्दी से और उसको बताओं किस से bleach किया जाता है, ओजौन की help से bleach किया जाता है, डेटेल में पढ़ेंगे class to help है, चले, तो आज आगे question, the chemical reaction between MNO2 and SCL, अब इस reaction को है, the correct choice is C, redox reaction, मैं आपको बता दूँ, MNO2 से बन गया, MNCl2, oxygen का removal हो रहा है, removal of oxygen है बच्चो, that is, reduction हुआ, और इसकी तरह काम करेगा, oxidizing agent, SCL से क्या बनना है, बच्चो, CL2, मतलब hydrogen का removal हो रहा है, oxidation, that is, reducing agent, बहुत important डाल देना बच्चो, मैंने बोला ना, इसके बिना बोड का paper नहीं बनेगा, 100% कह रहा हूँ, clear, तो आईए, ए, answer इसका क्या होगा, C, that is, redox reaction, सब को आगे, चले, question number 7, chlorine gas react with dash to form bleaching powder, सब important or tough question है, depth में जाके कर पाएंगे आप, आपने जब सारी lines पढ़ी होंगी, तो chlorine gas किस से react रहे, तो आपको पता है, slack lime बोल दो, या lime water, that is, slack lime बोलना चाहिए, dry, slack lime, इसके लिए, बद कुछ लोग lime water भी बोल सकते हैं, अगर वो question में पूछे तो, Cl2 क्या बन जाएगा, Caocl2 or plus H2, this is bleaching powder, bleaching powder का एक और नाम होता है, अगर आपको पता हो, तो kiloride of lime, ये बहुत बार पूछा गया है, पेपर में, के लिए, पक्का, चले, तो बच्चो, the correct choice is, dry, calcium, hydroxide, या dry, slack lime, सबको आगे, पक्का आ रहाए कि नहीं आ रहा है, धंक से आ रहा है ना, बहुत अच्छी तरह, चले, next question number 8, तनू सारस्वत, आप बहुत अच्छे marks ला सकती है, इतने अच्छे कि आप अपने school को top भी कर सकती है, याद रखिए बच्चो, पक्का, चले, तो identify the correct statement, अब इसको reaction को आ जाईए, बापिस से देखाता हूँ, 8th है, MnO2 का क्या हुआ है, देखे, यहाँ पर आ जाईए, MnO2 का reduction हुआ है, oxidizing agent है, HCl का oxidation हुआ है, reducing agent है, तो बच्चो, यहाँ पर द्वारा लिख दूँ मैं, चली, द्वारा देख लेते हैं, no problem, तो यह question को जरूर कर लेना, 100% बोड में आएगा, जब मैंने बोल दिया, 100%, 90 नहीं बोल लाँ, 100, जरूर आ रहा है, के लिए, अब सुनिये, MnO2 से, MnCl2, oxygen अट रही है, that is, क्या हुआ है, reduction, that is, oxidizing agent, तो MnO2 is getting reduced, और HCl से क्या बनना है, Cl2, मतलब hydrogen remove हो रही है, hydrogen का remove होना, that is, oxidation, that is, reducing agent, तो MnO2 is getting reduced, whereas HCl is getting oxidized, यही सही है, no, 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 the correct choices, एक, किस का सही था, बैसे तुम्हें आपको पहले ही बता चुका था, बट सब का सही होना चाहिए, बहुत important, this is 100% question in board exam, पक्का, चलिए, next question, question number nine, in the above discussion, reaction, what is the nature of MnO2, अब आपको देख रहा है न, MnO2, किस से रेक कर रहा है अगे, HCl से, और क्या बना रहा है, salt, chlorine gas, और water, अब यहाँ पर, acid से रेक कर रहा है, तो पक्का यह क्या होगा बच्चो, base, clear, तो base होगा, basic oxide होगा, the correct choice is B, सबको आया, पक्का, डंग से आया न, दंग से पक्का, आज का एक competition, आपको follow करना है, आप winner हो सकते हैं, दिवाली gift temper के, और बहुत ही अच्छा gift temper है, चले, question number 10, what will happen if we take dry SCL gas, instead of aqueous solution of SCL, अगर हम dry SCL gas लेते, suppose, हम नहीं लेते, aqueous SCL, suppose, इसको नहीं लेते और इसको लेते, तो क्या होता, पक्का बच्चो रेक्षर नहीं होती, क्योंकि SCL acids iron में dry dissociate नहीं होगा, के लिए aqueous होगा, तो क्या लिखेंगे, reaction will not occur, सबको आगया कि नहीं आगया, पक्का, ढीक, डंक से, सबका सरी चल ला है, पक्का हो लिए, सबको आया ना, चले, next, पैसिस टाइब question, question number 11 to 15, read the following and answer from 1 to 5, आमने 4 नहीं दे रहे, सारे answers दे, sodium chloride is used as one of the raw material in the production of baking soda, आप सभी गता हैं, baking soda में बनाने काम आता है, baking soda is commonly used to make crispy pakodas in the kitchen, oh my god, किस-किस को अच्छा लगता है, पकोड़ा खाना अच्छा लगता है बटूरा खाना अच्छा लगता है चोले बटूरे और दोनों में बेकिंग सोड़ा किसको अच्छा लगता है छोले बटूरे की तरही होते जा रहे हैं तो आई it is also added for faster cooking जल्दी से जिनमें से कौन सी गैस निकलती है जैसे आप निकलता है तो आए देखते हैं क्वेस्टन क्वेस्टन नमर्ट 11 बेकिंग सोड़ा बेकिंग सोड़ा होता है एन एच co3 or na co3 sodium hydrogen carbonate sodium bicarbonate तो this is not this is not this is not the correct choices a सबको आ रहा है बच्छो पक्का बोलो सबको आया कि नहीं आया है पक्का आया ना चलिए question नमर्ट 12 which of the following statement is correct regarding property बेकिंग सोड़ा बेकिंग सोड़ा लिट नॉन कॉरोस से बिल्कुल खाते हैं भाई एट रेक्ट विद एसेड इवाल्विंग हाइट्रोजन गैस अगर हम एने co3 की acid से reaction करेंगे scl से तो एक कौनसी gas निकालेगा co2 निकालेगा भाई या मेरे हो है ना तो co2 निकालेगा और यहां पर कह रहा है hydrogen तो भाई तू तो गलत हो गया है ना तो all are correct तो हो नहीं सकते तो यह भी निकल लिए it is yellow किस लाइन सबस्टाइज नो it is white तो बिटा this is be the correct choice किस किस नहीं लगाया तो सही चली से बोलिए ना कि सर मेरा बिलकुल सही था पट मैंने पहले डी लबा दिया था डी नहीं होगा all are correct जरू जरू ही हर बार सही हो क्लिए question number 13 the temperature above which sodium bicarbonate decomposed to give sodium carbonate आपके हमबक के लिए रहा हूं बताइए कौन-कौन मुझे बताएगा क्लिए चलिए देस इस हमबक फॉर ओमा वीरा ओमा वीरा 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 कैसे हैं यह ना अब बहुत अच्छे बच्चे हैं हूं भी आप के साथ सबसे positive बात क्या है ना कि आप दिल से बहुत अच्छे है positive वाइस वाले बच्चे है तो आपके marks बहुत अच्छे आने चाहिए मेहनद खूप सारा करें क्लियर बच्चा पक्का चलिए तो next question number 14 baking powder is a mixture of आप सभी को पता होने चाहिए बेकिंग पाउडर में एक क्वे और एक क्या होता है बच्चो ताट्रे कैसे ताट्रे कैसे ले सकते हैं सेट्रे कैसे ले सकते हैं कुछ भी ले सकते हैं तो sodium carbonate no sodium carbonate टाट्रे कैसे sodium carbonate बोल दिया है वैसे sodium bicarbonate होगा तो हाँ तो यह गलत हो गया sodium carbonate टाट्रे कैसे तो देखिए अब जो बच्चे जिन्होंने कम पढ़ाई कियोगी वह इन दोनों में confusion को किसी कोई से इस टेकला बादेंगे no sodium bicarbonate होता है तो the correct choice is D बहुत अच्छा question डाल देना confusing question था बच्चे गलती करते देखिए कि तीर बन लिया ओके चले important confusing question i.c.q चले question no 15 the chemical formula baking soda एज सब को पता होगा chemical formula एन एस CO3 होता है और मुझे पता है इस question को यस रजवानी अपने paper में गलत करके आये थे क्या यस मैं सही कह रहा हूं या गलत कह रहा हूं जल्दी बता कितना easy question था इसको आप गलत करके आई हैं तो ऐसे मत करिए the correct choices easy question गलत करेंगे तो आप कभी choice questions आ रहे हैं अच्छे question tough question है और इस question को बहुत tough है और ढंक से सीखना tough question tq डंक से सीखना और scientist in the chemistry lab wants to make a salt of pH 5.5 5.5 है मतला acidic salt चाहिए उसे और अब acidic salt चाहिए तो बच्चो acidic salt और इसने हमें एक कुछ acid or base दिये हुए तो which of the acid and base he should use for the reaction अब सुनना डंक से अब जैसे हमने यहां पर लिया cs3 cwh और nao h this is strong base or this is weak acid किसकी चलेगी base की तो यह basic salt होगा basic salt होगा पका pH साथ से जाद होगा pH greater than 7 बहुत बहुत important question डाल देना और बहुत tough मैं बार बार कह रहा हूं tough important डंक से सीगे इस question को तो यह नहीं होगा देखिए क्लिया scl आपको पता strong acid nao h strong base है तो salt बनेगा neutral और neutral होगा तो पीह चाहेगा 7 यह भी नहीं होगा चलिए scl o n h 4 o h this is strong acid or this is weak base अब किसकी चलेगी acid की तो acidic salt होगा acid होगा तो pH 5.5 हो सकता है इसके according this is the choice this is weak acid or this is बच्चो strong base किसकी चलेगी base basic तो pH more than 7 गलत the correct choices see कितना अच्छा question दिया है या 90% बच्चों को यह paper में नहीं आएगा मैं लिख के दे रहा हूं आपको अब आपको समझ में आगया क्या नहीं आगया और नहीं आए तो आप लिखिए जिसने में कल इस question को द्वारा समझाओं आपको समझ में आए जिसको आगया वो लिखिए सब इलकुल confirm है और जिसको नहीं आए वो अगया सब कल इसे repeat करिए clear पक्का चले question number 17 the chemical reaction shows the reactants for the formation of baking soda अब सुन लिजे इस reaction को NaCl कोई बताएगा इस mixture को क्या कहते हैं ब्राइन ब्राइन और पिलस CO2 और ammonia से reaction कराई तो आपका बनता है अमोनियम किलो रहे हैं और एन ए एच सीओ थ्री डिस इस कितुना अच्छा question दिया या इस process का नाम अगर आपको याद हो तो solve process कहते थे देखिए बच्चों मेरे आपके मैं हाथ जोट रहा हूं request कर रहा हूं पढ़ा ही करें आप नहीं करेंगे तो इन्हीं questions को गलत कर पैहिएंगे कौन साथ choice से ही लग रहा है आपको कौन साथ choice तो भय आगया पक्का आगया वैरी वैरी बेटोड क्वरेड़क्ट जरूर का या जारन ओर अरहा है चले कोस्चन patient नम्र Знаण चकोशान होध के लिए कि इतने कभी किया कक तुम स्य Mallory कशब्स कर एक में नहीं कर पारें तो डंग से करें फाइब सॉल्यूशन और लेवर्ड है और पीएच स्केल अब बताना है विच किलासिफिकेशन इस करेक्ट इस्ट्रॉंगेस एसड ए और इस्ट्रॉंगेस बेस ई बिलकुर सही कह रहा है चलो इसकी बात माल लेते हैं सही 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 किलड़ ए स्ट्रॉंगेस ए स्ट्रॉंगेस बस्ट्रॉंगेस पसीलोकर इससथ्ट कर्ने की निए नहीं फीर में आपको बता दे रहा हूं है और अक्यृंगेस कर में रहसे मैं लट यह अध फॉक रयक्ट को सकत्व forwards और ऑ और मैनक बाबु माल हो गया जहें माल कर रहा माल है में पास है ना तो भीया डंक से करें इस माल के साथ question number 19 a string from insect a has pH of 6 एक डंक मारा किसी इंसेक्ट ने इसका पह से चाहिए रीजन है छहां थे लोगा तो इसको औठादो इसको एठादो इसको उठादो तो इन दोनों की लड़ाई खतम अब बच्चे दोनों भाई सोडियम हाइड्रोइन कार्विट और सोडिया देखिए पी एच भले ही सेविन से आगा बड़ इतना भी नहीं होना चीजिए न्यूटास आगोकी बाका कोई डेमेज कर ले इस और बाद उस की किसको का लिया है थैसी न्यूटास वाहत अच्छा क्वेस्चिन वेली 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 गुड और इजी वेश्ट सबौन्यूकर पक्ता रहा है ना चलेंग स्वेस्चिन नोमब 20 ला एक्टिय और एक्ट्विश सोजबा रेक एने सीएल एस तुओं एने सीएल बन गया और नहीं पता है किसकी से मिलके वना होता है इसने तो बहुत पूचा है कुछ पूचही नहीं पॉचिटीज बूचिज तो एने सील में है ने कि बॉचटीज गदिटीज ओठांद तो देश्ट इस अलुब सिज रॉंग इस कुछ था इस question में नहीं ना सबको आ रहा है कि नहीं आ रहा है बोला करिए सबको आ रहा है ना तो आने चाहिए आपको question ना competition का वीट करिए आने वाला competition question number 21 the pH value of 4 solution on a pH scalar zone मिलो 5 a b c d which solution alkaline in nature अब दिख एलकलाइन होते हैं alkaline मतलब basic और basic solution का pH अग पक्का 7 से ज़्यादा होता है कि लिए पक्का तो 7 से ज़्यादा होगा तो C होगा और D होगा तो correct choices C होगा अब यह question easy level में है बट यह paper में आएंगे easy और very important जरूर होनी कि हर question tough आएगा easy or important सब्सक्राइब पक्का पार्स रहे जा बूला कर बिटा बहुत अच्छा बच्राइब प्रतीक समझ में आए बिटा नौबार चली next question question number 22 an oxide of element P is added to an acid where it forms salt and water and other tables shows the value of pH and type of the elements before the reaction देखे common sense acid से react कर रहा है एक oxide और salt of water बना रहा है तो देखे इसे ऐसे करेंगे acid से react करके salt and water बना रहा है तो पक्का जो भी oxide होगा वो पक्का कैसा oxide होगा basic और basic oxide होगा तो pH पक्का 7 से greater होगा और basic oxide कौन बनाते हैं आपको याद हो तो metals कितना कामा से concept लिया उसने दोनों chapter mix कर दिया acid based salt भी mix कर दिया हो metal and non metal भी mix कर दिया और कर सकता है यह थोड़ी है कि metal non metal का लगसे question पूछे ना भई या और पक्का आते है question the correct choice कौन सा देख रहा है less than 7 less than 7 no greater than 7 this is not this is correct the correct choices see पका आया कि नहीं आया गीता मां बहुत अच्छे बच्चे हैं समझना आया बिटा कि चरण इस परस कि आसीर बाद दीजे बोलो बाबा अम्मा की जै नेस्ट आता है question number 23 23 a student makes an arrangement to test the electrical conductivity of distilled water अब हमसे कह रहा है the student object that bulb does not glow what could be the reason the bulb does not glow सबको आता होगा या डिस्टिल वाटर और acid-based salt में हमने बताये था डिस्टिल वाटर कभी भी electricity conduct नहीं करता है क्यों नहीं करता सबको पता क्योंकि distilled water does not have ions present in it the correct choice is d khatam करता है अच्छा लग रहा है देखिए टाइम को यूज करिए मुझे पता है कि आप विजी है मैं भी बहुत विजी हूं बट मैंने अपने काम को सारे काम को schedule करके आपके लिए काम करना नहीं तुमें चाहता नहीं भाई जाओ चुट्टी है आप एस मैं भी एस करता है बट नहीं टार्गेट कम्प्लीट होना चाहिए आप सब नहीं जबरस्ती का काम नहीं करना चाहिए बाइ हाट दिल से question number 24 अच्छा question आई आई स्टुडेंट प्लेश 10 ml एसल एंड एन एड एड कर दिया एक लिए बोलो अब बतानों एसल डाला एन एड तो पक्का इसका एसल में बेज डाला है प्याच क्या होता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा तो पी एच इंक्रीज होगा इंक्रीज और यह बेस में ऐसे डाला है डिक्रीज होगा तो इंक्रीज डिक्रीज और कितोना अच्छा question कहीं दिखते हैं आपको question कभी नहीं करें यह सीधे पेपर में आएंगे आपके वह आसानी से कर पाएंगे के लिया सबको आ रहा है बच्छो चलिए question number 25 a metal carbonate rate with solution by which forms a salt water and gas वाई आ जाओ गहीं है जैसे मैंने एक metal carbonate ले लिया एने कि एने टू सीओ अब किसे रेक्ट कराऊं कि salt बन जा तो पक्का यह बेसिक नीचर का है यह सबको पता है यह बेसिक होता है तो acid से रेक्ट करेगा किसे रेक्ट करेगा acid से क्लिया सबको आ रहा है acid से क्या बनेगा NaCl H2O और कौन सी gas निकलेगी CO2 तो this is metal carbonate this is solution x which forms a salt or this is water or this is gas y अब देखिए आराम से आगया x क्या हो गया आपका CO2 यह सबको आ गया देखिए मुझे तो सारे आते हैं बट आपको समझ में आने चाहिए questions आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं बोली तो सार बंसर सीरियस मूर में पढ़ाई करिया माही सलूजा पका और जोड़ जोड़ से असने वाली हमारी बताओ कौन जल्दी से बोली जोड़ हमारी हैटी RPo है हमारी है अच एट यना बहुत अच्छी एं और का खूब सारे माक्स ला सकते हैं के चले question number 26 which equation for the reaction between SCL acid and sodium hydroxide is correct SCL acid and NaOH आईये SCL NaOH NaCl और H2O अब है इसने balancing की बूचिया ना तो balancing कर लेते हैं अरे इसमें तो balancing की नीडी ने अल्लेडी बैलेंस है तो एसेल एनेवच एनेवच एस्टो परेक्ट एचोइस सबको आ गया इजी क्वेस्चन था आ सकता है किलियर पक्कार आ रहे है कि क्वेस्चन नमार टॉन्टी सेवन अब बेसिक सॉल्यूशन एड़ेट टूर टैस्टू अब बिलू और डालें अमने बेसिक सॉलूशन ना वाट बिलू लिटमस पेपर पर कोई चेंज नहीं आएगा बिलू नो चेंज तो यह तो काट दो पहले A कट गया B कट गया बिलू में नो चेंज रह लेटमस पेपर चेंज इस कलर आ एब इसी क्वेस्ट अब को आ गया अपका समझ में आगे जीवन भाई अच्छी तरह इसे पढ़िए खूब सारा पढ़िए इतना सारा पढ़िए कि पड़ोसी जल जाए आपके मास देख कर चाहते हैं आप लोग इसांत भाई चाहते हैं कि सर माक्स आने चाहिए जिससे पड़ोसियों के आग लग जाए क्यों जान भी अपका सही कहा रहा हूं बोलो बच्चा नहीं आया समझ में और इपसित अच्छे माक्स लाइए तज्ञें बंगे आपकी कौन क्या बन गए बच्चो जीजी और जीजी बड़ी भेन को कहते प्यार से कौन कौन कहता अपनी बड़ी भेन को जीजी आ ज़ो करेंगे आप करेंगे नेक्स क्वेस्टन की और मूब करते हैं और क्वेस्टन है आपका 29 इस्टुटेंट डिट इन एक्टिवटी इन विस्टाइड सोडियुम बाइकार्वनेट तू हीड्रोकलोरिक एसट इट फॉंस दा कार्वन डायकसाइड गैस डागैस रिलीज इस पा किनल ? मैं पास कराते हैं तो सीयं सीयो त्री का क्या बन जाता है वाइट प्रेसिपिटेट सब को आता हूंगा टैस्ट सब इस्ट का सब को आना चाहिए पका तो दा करेक्ट चोईस इज वाइट प्रेसी पटेट इस फॉर्म दा करेक्ट चोईस इज भी पका चले क्वेस्टन नम्बर थर्टी केलसियम ऑकसाइड इज एड़ेट तो वाटर इड़ेट वाटर विदाउट फॉर्मिंग बावल्स केलसियम ऑकसाइड को जब हम वाटर में डिजॉल्ब करेंगे तो क्या बन जाएगा केलसियम हाइडरोकसाइड को स्लेक लाइम भी कहते हैं सब्सक्राइब होगा और इस रेक्शन में मिलती है बहुत सारी हीट और निकलती है कौन सी साउंड इसिंग साउंड के लिए पका चले क्वेस्टन नम्बर थर्टी वन और स्टुनेट एड्सम मेटलिक एश चलिए हमबक लिए देता हूं आप लिए और वैसे इसे समझ लीजे मेटलिक एश इन वाटर टेकन इन टेस्ट्यू दा एश गेट्स कंप्लेटल डिजॉल्ब इन वाटर एंड शॉलूशन चेंजिज कलर तो मैटल है पक्का मैटल का ऑक्साइड में डालेंगे ऑक्साइड या हैटरोक्साइड बनेगा तो क्या करना हो से कैसे पता सब्सक्राइब तो टेस्ट बेसिटी यूजिंग है रेयर इल्टमस पेपर एसे डिटी तो चेक नहीं करेंगा क्यों मैटल के ऑक्साइड है बेसिक होते हैं है ना नो नो दा करेक्क चॉइस भी चली मैं नहीं बता दिया आपको अच्छा वशन था इसलिए क्लिए क्लिए क अगर कंटेनिंग वाटर पोटेसियम की जब वाटर से रेक्शन करेंगे आग लग जाती है कि वच बनेगा और संग में कौन सी कैस निकलेगी हायट हो और सिल्वर रहना वह वाटर से रेक्शन नहीं करेंगा नो एक्स के लिए तो कौन सा देख रहा है के टूँए है एस ट सब्सक्राइब करेंगे वाला ना कि वह एक्शन टेक प्लेस दा करेक्ट चॉइस इस बी इंपोर्टेंट क्वेश्चन चलिए क्वेस्चन नमर 33 दा केमीकल रेक्शन बिट्वीन पीस और कॉपर और नाइट्रिक एसट इस गिवन बाइदा केमीकल एक्वेशन तो आपने सब्सक्राइब को पता होगा कि मैटल कभी भी नाइट्रिक एसट के साथ नहीं निकालते किवल दो मैटल को छोड़ देते हैं कौन-कौन-से एम-जी और एम-एन पता है सब को तो क्यों तो हैट्रों गैस गैट्स ऑक्सिडाइज वाह एचनो थी टू फॉर्म में गोटर लफन दरेक्ट चोई इस भी गए सबको आगया बच्चो पक्कार आ रहाए ना चले क्वेस्टन नमर्ट थर्टी फोर विचीज डवीक एसेट तो आपको मैं बता दूँ देसेज वीग डिस इस्ट्रॉंग डिस इस ट्रॉंग डिस इस इस वीक तो कौन-कौन से सबको आगया चलिए 35 सिलेक्ट करेक्ट एक्वेशन विच रिप्रजेंट डबल डिस्प्लेश्मेंट डबल डिस्प्लेश्मेंट आप खुद पता करेंगे हम बग में दे दे रहा हूं सबको आया पक्का आया बहुत अच्छा क्वेश्चन है चलिए वस्ट थर्टी क्वेश्चन पीफोर और ओटू तो देखिए पीफोर जब ओटू से रेक्शन करता है वैसे तो पीटू ओफाइब बनता है बट डाइमर बन जाता है वह थोड़ा सा आगे के लेवल का है पट पीफोर ओटें के लिए इसी तरह एमजी और पिलस ओटू क्या बन जाएगा बच्चो एम जी ओ तो यह ऐसे डिक ऑक्साइड है और यह बेसिक ऑक्साइड है याद रखिए दा करेक्ट चॉइस कौन से देख रही है आपको कौन सी देख रही है बच्चो पीफोर ओटें और एम जी ओ तो क्यों लिख दिया बेखाल तुम लेखा हुआ है चलिए तो दिस इस नॉट दिस नॉट दिस नॉट दिस नॉट दुट चॉइस सी ओके याद रखिए पीफोर ओटें दे सकता है और या पीटू ओफाइफ कुछ भी दे सकता है समझ में आ रही है पक्का चले कॉशन नम सब्सक्राइब करेंगे थर्टी एट तो बेसिक सॉलूशन कें बी इंक्रीज डुबाई अब देखिए बेस में बेसिक सॉलूशन है तो पक्का या तो एज पॉजिटिव को कम कर दो या ओएज को एड़ कर दो है ओके डिक्रीज या इंक्रीज ओएज नेगेटिव तो भाई डिक्रीज ओएच अचाहें से तो नहीं बढ़ाएंगे नौट बाइडिंग ओएच अचाहें बाईडिउसिंग एज पॉइंट तो बैटर जे रहे गा बाई बेसिक सोल्यूशन की बढ़ानी नहीं तो एड कर दो ओएच निगेटेव को के लिए तो ओएच निगेटेव होना ची इसलिए सही होगा सी सबको आगया नेक्स एड के लिए वेरी इंपूर्टेट नेक्स वेस्ट नमबर 40 यह वी हमबक के लिए हैं सबको आगय की नहीं आगया है तक पक्रटी कोशन्स अब आपका आज का पहले सर्प्राइज यह है सर्प्राइज तो यह है कि यह बताना है कि फर्स्ट नाम जो मैंने बच्चे का लिया और सेकंड नाम जो बच्चे का लिया उनमें कौन-कौन से क्वेश्चन नमबर पर है फर्स्ट वाला बच्चे का नाम कौन से क्वेश्चन पर है और सेकंड वाले बच्चे का नाम कौन से question पर है okay clear दूसरा जी-जी कौन-कौन है तीसरा माल कौन-कौन है माल अब यह तो आपके वह हुए question और आज का competition क्या है दीवाली competition आपको एक good deed करनी है good deed जानते हैं मतलब आपको एक ऐसा photo group पर डालना है आपके साथ कि आपने अच्छा काम किया है और किसी की दीवाली को happiness spread करने के लिए किसी के दीवाली के happiness में आपके थोड़ा सा छोटा सा रोल है यह ना बड़ा तो क्या हम छोटा सा अभी तो आप उस picture को share करिए with the caption की मतलब आपने क्या किया है इस picture में ओके और जो best top 10 होंगे top 10 सुनिए top 10 picks with caption होंगे group पर डालने है they will be awarded on after दीवाली yes चलिए happy दीवाली बच्चों समझ में आगया होगा क्या task है may God bless you बोलो बाबा अमा की जैर बाई बाई